राम राम सा सभी को, मैं geeta choudhary. सुबह सुबह उठते ही ये रहता है कि सब्जी क्या बनाए। मैं जैसे ही पहुंची Fridge के पास, Fridge खोला तो मुझे दिखी अनपढ़ सब्जी, तो मैं उसे लेके पहुंची किचन में और ये इसको इतने अच्छी तरीके से बनाया कि पढ़े लिखे लोगों की फेवरेट बन गई। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर ले ली है 250 ग्राम एकदम ताज़ी सी gawarfali और इसको धो लिया है अच्छे से। फिर इसके डंठल हटा लेंगे, जो आगे पीछे के भाग होते हैं ना, हल्का हल्का सा इसे हम तोड़ लेंगे और फिर इसको छोटे छोटे पीसों में कट कर लेंगे। जो देसी gawarfali होती है ना, वो मतलब काटी नहीं जाती है, वो छोटी छोटी होती है, तो वैसे साबुत बनाते हैं तो बहुत अच्छी लगती है, लेकिन ये थोड़ी सी बड़ी है तो इसको काट के बनाते हैं तो बहुत अच्छी लगती है। तो gawarfali हमारी तैयार है। तो एक भगोले में मैंने ले लिया है दो ग्लास पानी। पानी के अंदर हम डालेंगे gawarfali. इसको हम बॉईल करेंगे क्योंकि इसको थोड़ा सा पकने में टाइम लगता है, तो बॉईल करके बनाएंगे। आप इसको स्टीम भी कर सकते हैं, स्टीम करके भी बना सकते हैं। तो gawarfali बॉईल हो रही है जब तक हम इसके मसाले तैयार कर लेते हैं। तो हमने एक मिक्सी की जार लिया है और उसमें डालेंगे तीन हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा और एक गांठ लहसुन की। इन सारी चीज़ों को हम दरदरा पीस लेंगे। ये सारी चीज़ें हम तड़के में डालते हैं ना तो सब्जी का स्वाद और बढ़ जाता है। आप मिर्ची को काट के डालते हैं उसकी बजाय इस तरह से हल्की सी दरदरी पीस के डालिए, या फिर ये सलबट्टा आता ना उस पर भी इसको दरदरी पीस सकते हैं। उसके बाद दो टमाटर और तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं। प्याज बिल्कुल छोटे-छोटे हैं इसलिए मैंने तीन लिए हैं। तो टमाटर को हम कद्दूकस करेंगे इस तरह से, जिससे सब्जी और भी स्वादिष्ट बनेगी। उससे हमारा अंदर का जो भाग होगा ना वो हमें मिल जाएगा और जो बाहर का छिलका है ना वो निकल जाएगा अपना आप। ये देखिए छिलका है ना जो बहुत ज़्यादा ही ऐसे पोलोथीन की तरह होता है टमाटर का। तो ज़्यादातर मैं टमाटर जहाँ भी यूज़ करती हूँ ना तो टमाटर छील के ही लेती हूँ। और यहाँ कढ़ाई में हमने ले लिया है घी। यहाँ मैं सब्जी घी में बना रही हूँ। इधर हमारी gawarfali भी बॉईल हो चुकी है, देखिए हाथ से तोड़ रहे हैं ना तो ये अच्छे से टूट रही है, सॉफ्ट हो चुकी है। तो बस गैस को बंद कर देंगे और इसको हम निकाल लेंगे। तो घी गर्म हो जाने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग और उसके बाद ये जो हमने पेस्ट बना के रखा है ना हरी मिर्च का और लहसुन का, ये डाल देंगे। ये डालते ना तड़के में एकदम खुशबू भी बहुत अच्छी आती है और स्वाद भी बहुत अच्छा आता है। इस तरह से आप सब्जी बनाएंगे ना तो बहुत अच्छी लगेगी। उसके बाद प्याज लिए थे ना, उनको हमने एकदम बारीक बारीक काट लिया है, वो डाल देते हैं। मैंने तीन प्याज लिए हैं क्योंकि बड़े नहीं थे, बिल्कुल छोटे छोटे थे। यदि आप बड़े ले रहे हैं तो दो ही लें या फिर एक भी ले सकते हैं। उसके बाद ये टमाटर डाल देंगे, अच्छे से मिला लेंगे सारी चीज़ों को। इस तरह से आप सब्जी बनाइए, बहुत अच्छी लगेगी खाने में। आप बेसन वाली सब्जी भी बना सकते हैं, मतलब बेसन gawarfali ki sabji भी बना सकते हैं। यदि आपको चाहिए बेसन gawarfali ki sabji तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। मसालों में हमने डेढ़ चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया है, एक चम्मच के करीब हल्दी का पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और एक से डेढ़ चम्मच हम धनिया का पाउडर डाल देंगे। मसाले अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसे कि मिर्ची मैं कम ज़्यादा करती हूँ तो मिर्ची कितनी तीखी है उस हिसाब से कम ज़्यादा की जा सकती है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे।
आप किस टाइप की रेसिपी ज़्यादा पसंद करते हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको मीठा ज़्यादा पसंद है या सब्जियाँ ज़्यादा पसंद है या पराठे वगैरह, जो भी चीज़ आपको पसंद है ना वो मुझे कमेंट में बताइए, मैं आपके लिए वीडियो ज़रूर लेके आऊँगी। यहाँ हम डालेंगे दही। हम दही वाली गंवार फली बना रहे हैं जो खाने में बहुत अच्छी लगती है। तो मैंने तीन से चार चम्मच फुल भर के इसमें दही डाल दिया है। लेकिन दही एकदम ताज़ा होना चाहिए, खट्टा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमने टमाटर डाले हैं फिर दही डाला तो सारी चीज़ें होती तो बहुत ज़्यादा खट्टे हो जाते हैं। लेकिन इस सीज़न में जो टमाटर आते हैं ना वो ज़्यादा खट्टे नहीं होते और दही भी हमारा एकदम ताज़ा है। तो दही डालने के बाद अच्छे से मसालों को पका लिया है। उसके बाद डालेंगे गंवार फली और अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे मसालों के साथ। इस सब्ज़ी को बनाना बहुत इजी है, फटाफट बन जाती है। वैसे तो मेरे लिए हर सब्ज़ी इजी होती है <laughs> क्योंकि मैं आ, मेरा काम है रोज़ बनाना, तो मुझे हर सब्ज़ी इजी लगती है, हर रेसिपी इजी लगती है। मुझे कोई भी रेसिपी ऐसे डिफ़िकल्ट नहीं लगती है कि ये बहुत हार्ड होगी, नहीं बनेगी, ऐसा कुछ नहीं है। आधी गिलास मैंने यहाँ पर गर्म पानी डाल दिया है और तीन चार मिनट इसे अच्छे से पका लिया है। तो देखिए सब्ज़ी और मसालों के साथ अच्छे से रस चुकी है, अच्छे से पक चुकी है। ऊपर से डाल देते हैं बारीक कटे हुए हरे धनिए और ये हमारी gawarfali ki sabji बनकर तैयार है। तो इसको मैंने सर्व किया है bajre ki roti के साथ। आप इसको गेहूं की रोटी, पराठा या पूड़ी किसी के साथ सर्व कर सकते हैं, लेकिन मुझे ये bajre ki roti के साथ बहुत अच्छी लगती है। तो मैंने इस पर डाला है देसी घी बढ़िया सा। जब भी आप bajre ki roti खाएँ तो अच्छे से घी लगा के खाएँ, बहुत अच्छी लगती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा?